हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक तो नॉलेज अफ आफ रायां दमालभी आज हम बात करने वाले हैं आई-एस इंटर्वी के बारे में दोस्तों मैंने आई-एस के बहुत सारे इंटर्व्यूज यूटूब पर देखें जाहें वो किसी कोचिंग के इंटर्व्यू हो या फिर ऐ हाइब के साथ साथ स्मार्ट भर्विंवी जरूरी होता है जैसे की आक्म आ पने कोई सब्सप्जेक्टds के बारे में बहुत ज़्यादा स्टेडि कर लिए है यह फिर आपने करन। चाहिए लेकिन इसके साथ एक स्मार्ट भर्वी चाहिए कर इसको कैसे, अपने इंटर्व यह कुछ जो questions हमने हमसे पूछी जाते हैं उनका answer हमें इस पेकार कर देना चाहिए उस relevant यह कोई question बनता है तो उसका answer हमें मालूम होना चाहिए हमें कोई question पूछा जाए तो उसका answer इस प्रकार नहीं देना चाहिए कि यह हम उसका आंसर देने के बाद पूरे completely उसको finish करते हैं तो इसके जवाब हम ना दे पाए इसलिए हमें कोई भी question का जो answer है वो इस प्रकार से देना चाहिए कि हम यदि हम से उस answer में से अपने स्कूल्स में भी देखा है जब को को सब्सक्राइब बन जाता है इसलिए जब भी आप किसी question का answer दें तो एक की द्यान में रखें कि answer इस प्रकार से दें कि आप उसमें से कोई कोस्टन बने तो तई तरीके से उसका भी आंसर दे पाएं मतलब एक तरीके से अपने आपको बचाना है ठीक है यह नहीं कि आप खुद के आंसर में खुद फस जाएं तो यह बात निकल कर आईए कि हमें हार्ट बर्ग के साथ स्मार्ट बर्ग भी चाहिए कोड चीज मैंने द रटा-रटाया है मतलब जन्जली जो इंटर्व्यूज होते हैं उसमें यह देखते हैं कि आप प्रक्टिकल सिच्वेशन जो होती है रियल लाइफ यह सिच्वेशन होती है उसमें आप किस चीजों किस प्रकार्ट से कि जोंको हैंडल कर पाते हैं वह यह नहीं चाहते कि लगताया कांसर तो आपको वहां पर क्टिकली क्वेशन का अंसर देना है आपसे अन्स जबार सब्सक्राइब करने तो और बश्रेक्राइब् 원 यह क्ज़क्टम होते हैं दहूंकि होते हिसे को में घ्र लाइफ लेंज्द कर wildlife हुते हैं चुछ यह तो इंटर्व्य रहें वह आसल आप कुछ इस प्रेकार से चेक करना चाहता है कि आपолнच प्रेकार करना चाहता है कि आप ट्रेल यह में ऑफ करें लिया अब इस की आप प्रक्टिकली कैसे लाइफ को देखते हूं इसके अलावा एक ओर चीज मैंने देखी है कि हर एक जो इनका इंटर्वी होता है वो यूनिक होता है यूनिक कैसे क्योंकि हर एक इंसान के लाइफ फी यूनिक होती है क्योंकि जो इंटर्वियर होता है वो आपकी लाइफ के बारे में पुछता है life के बारे में उने अपके education लेक्राउंड की बारे में आपके percentage के बारे में एना आपकी किस इस्ट्रीम में अपने डिग्री वसील की है तो उसी से related questions आते हैं फिर आपने इस फिल्ट क्यों चूज़ की है तो हर एक person का अपना अपना तो में तो यहां तक कहना चाहूँगा कि जो आईस के इंटर्वीव होते हैं वो यूनिक होते हैं इसलिए हमें जो कोई भी आईस इंटर्वी का इंटर्वी कौलिफाइड करता है उसको फॉलो करने की बजाए हमें अपने आपको ही गहराई से देखना चाहिए यदि हम अपने आपको समझ गए तो एक हद तक हम इंटर्वी में बैतर प्यारी कर पाएंगे क्योंकि जो आईस इंटर्वी है उसमें खुद को एक्स्प्रेंड करने की ज्यादा अवशकता होती है ना कि दूसरों को तो हम अपने आपको समझें कि हमने क्यों प्रटिकलर डिगरी हासिल की है क्यों आएस विडिम में आना चाहते हैं इस सब चीजों के बारे में आपको प्रटिकल नौलेच होनी चाहिए आई होगी यहीं कोई बात आपको यह से लगए आपको समझें नहीं आई है तो आप कमेंट बॉक में लिखकर हमसे कुछ सकते हैं तो आज वीडियो में इतना ही को बच्चिंग